C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय तीन, चतुर्भुजों को समझना। तीन दशमलव चार दशमलव छह, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण। साधारणतया समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर माप के नहीं होते। क्या आपने अपने पूर्व क्रियाकलाप में इसे जांचा? यद्यपि समांतर चतुर्भुज के विकर्णों में एक रोचक गुण होता है। पृष्ठ संख्या 55 इन्हें कीजिए। समांतर चतुर्भुज, मान लीजिए ABCD का एक कटा हुआ भाग लीजिए, आकृति तीन दशमलव दो नौ, आकृति तीन दशमलव दो नौ। यहाँ पर एक समांतर चतुर्भुज ABCD बना है। विकर्ण AC और DB O पर मिल रहे हैं। माना इसके विकर्ण AC और DB एक दूसरे को O पर प्रतिच्छेद करते हैं। C को A पर रखकर एक तह यानी फोल्ड के द्वारा AC का मध्य बिंदु ज्ञात कीजिए। क्या मध्य बिंदु O ही है? क्या यह दर्शाता है कि विकर्ण DB विकर्ण AC को बिंदु O पर समद्विभाजित करता है? अपने मित्रों के साथ इसकी चर्चा कीजिए। इस क्रियाकलाप को यह ज्ञात करने के लिए दोहराएँ कि DB का मध्य बिंदु कहाँ पर स्थित होगा। गुण, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, अवश्य ही उनके प्रतिच्छेदी बिंदु पर। इस गुण का तर्क वितर्क तथा पुष्टि करना मुश्किल नहीं है। आकृति तीन दशमलव तीन शून्य से ASA सर्वांग समता प्रतिबंध द्वारा बड़ी आसानी से समझा जा सकता है कि त्रिकोण AOB और त्रिकोण COD सर्वांग सम हैं। यहाँ पर ASA प्रतिबंध का कैसे प्रयोग हुआ? अतः AO बराबर है CO तथा BO बराबर है DO। आकृति तीन दशमलव तीन शून्य। यहाँ पर एक चतुर्भुज ABCD बना है। इसके विकर्ण O पर मिल रहे हैं। त्रिकोण AOB में कोण एक और तीन हैं। त्रिकोण OCD में कोण चार और दो हैं।
उदाहरण छह, आकृति तीन दशमलव तीन एक में एच ई एल पी एक समांतर चतुर्भुज है। इसकी लंबाई सेंटीमीटर में है। OE बराबर है चार सेंटीमीटर और एच एल पी ई से पाँच सेंटीमीटर अधिक है। OH ज्ञात कीजिए। हल, यदि OE बराबर है चार, तब OP बराबर है चार। क्यों? अतः PE बराबर है आठ, इसलिए HL बराबर है आठ जमा पाँच बराबर है तेरह, अतः OH बराबर है एक बटा दो गुणा तेरह बराबर है छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर। आकृति तीन दशमलव तीन एक। यहाँ पर एक समांतर चतुर्भुज एच ई एल पी बना है। इसके विकर्ण O पर मिल रहे हैं। प्रश्नावली तीन दशमलव तीन एक। ABCD एक समांतर चतुर्भुज है। प्रत्येक कथन को परिभाषा या प्रयोग किए गए गुण द्वारा पूरा कीजिए। एक AD बराबर है रिक्त स्थान। दो DCB बराबर है रिक्त स्थान। तीन OC बराबर है रिक्त स्थान। चार M कोण DAB जमा M कोण CDA बराबर है रिक्त स्थान। दो, निम्न समांतर चतुर्भुजों में अज्ञात एक्स वाई जेड के मानों को ज्ञात कीजिए। एक, यहाँ पर एक चतुर्भुज ABCD बना है जिसके कोण हैं 100 डिग्री, एक्स, वाई और जेड। दो, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है, इसके कोण एक्स, वाई और 50 डिग्री हैं। चौथे कोण के बाहर का कोण जेड है। पृष्ठ संख्या छप्पन। तीन, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है। यह चार त्रिभुजों में बंटा हुआ है। एक त्रिभुज में एक कोण x है, दूसरा कोण y है और तीसरा कोण 30 डिग्री है। इसके सामने एक और त्रिभुज है जिसमें एक कोण 90 डिग्री है और एक कोण z है। चार, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसके कोण हैं x, y और 80 डिग्री। चौथे कोण के बाहर का कोण z है। पांच, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसके कोण हैं 112 डिग्री। Y विकर्ण ने एक कोण को दो भागों में बांटा है 40 डिग्री और Z। दूसरे कोण को भी दो भागों में बांटा है जिसका एक भाग X है।
तीन, क्या एक चतुर्भुज ABCD समांतर चतुर्भुज हो सकता है यदि एक, कोण D जमा कोण B बराबर है 180 डिग्री, दो AB बराबर है DC बराबर है 8 सेंटीमीटर, AD बराबर है 4 सेंटीमीटर और BC बराबर है 4.4 सेंटीमीटर। तीन, कोण A बराबर है 70 डिग्री और कोण C बराबर है पैंसठ डिग्री। चार, एक चतुर्भुज की कच्ची यानी रफ आकृति खींचिए जो समांतर चतुर्भुज ना हो, परंतु जिसके दो सम्मुख कोणों के माप बराबर हों। पाँच, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोणों का अनुपात तीन अनुपात दो है। समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप ज्ञात कीजिए। छह, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोणों के माप बराबर हैं। समांतर चतुर्भुज के सभी कोणों की माप ज्ञात कीजिए। सात, संलग्न आकृति HOPE एक समांतर चतुर्भुज है। X, Y और Z कोणों की माप ज्ञात कीजिए। ज्ञात करने में प्रयोग किए गए गुणों को बताइए। यहाँ पर एक आकृति HOPE बनी है। कोण B बराबर है X, कोण O के बाहर 70 डिग्री का कोण है। कोण P दो हिस्सों में बटा है, जिसमें एक हिस्सा कोण Y है। कोण H दो हिस्सों में बटा है, 40 डिग्री और Z। आठ, निम्न आकृतियाँ GUNS और RUNS समांतर चतुर्भुज हैं। X तथा Y ज्ञात कीजिए, लंबाई सेंटीमीटर में है। एक, यहाँ पर एक चतुर्भुज GUNS है। GU बराबर है तीन वाई घटा एक, UN बराबर है अट्ठारह, SN बराबर है छब्बीस, SG बराबर है तीन एक्स। दो, यहाँ पर चतुर्भुज RUNS बना है। SU एक विकर्ण है जो दो हिस्सों में बटा है, 20 और Y जमा सात। RN एक विकर्ण है जो दो हिस्सों में बटा है, 16 और X जमा Y। नौ, दी गई आकृति में RISK तथा CLUE दोनों समांतर चतुर्भुज हैं। X का मान ज्ञात कीजिए।
यहाँ पर दो समांतर चतुर्भुज जुड़े हुए हैं। कोण K बराबर है 120 डिग्री, कोण L बराबर है 70 डिग्री। SI और CE जहाँ मिल रहे हैं वहाँ पर एक कोण बन रहा है जो X है। 10 बताइए कैसे यह आकृति एक समलंब है। इसकी कौन सी दो भुजाएँ समांतर हैं? आकृति तीन दशमलव तीन दो। आकृति तीन दशमलव तीन दो। इस चतुर्भुज के एल एम एन में कोण M बराबर है 100 डिग्री और कोण L बराबर है 80 डिग्री। 11 आकृति तीन दशमलव तीन तीन में M कोण C ज्ञात कीजिए यदि AB और DC समांतर हैं। आकृति तीन दशमलव तीन तीन। इस चतुर्भुज ABCD में कोण B 120 डिग्री है। पृष्ठ संख्या सत्तावन। बारह। आकृति तीन दशमलव तीन चार में कोण P तथा कोण S की माप ज्ञात कीजिए यदि SP और RQ समांतर हैं। यदि आप M कोण R ज्ञात करते हैं तो क्या M कोण P को ज्ञात करने की एक से अधिक विधि है? आकृति तीन दशमलव तीन चार पी क्यू आर एस में कोण आर बराबर है 90 डिग्री और कोण Q बराबर है 130 डिग्री। तीन दशमलव पाँच कुछ विशिष्ट समांतर चतुर्भुज। तीन दशमलव पाँच दशमलव एक सम चतुर्भुज। पतंग, जो कि एक समांतर चतुर्भुज नहीं है, की विशेष स्थिति के रूप में हमें एक समचतुर्भुज यानी रोम्बस, जो एक समांतर चतुर्भुज भी है, प्राप्त होता है। इन्हें कीजिए। आपके द्वारा कागज से काटकर पहले बनाई गई पतंग का स्मरण करें। पतंग काट यानी काइट कट को हम पहले चित्र में देख सकते हैं। इसके बाद अगले चित्र में सम चतुर्भुज काट यानी रोम्बस कट बना हुआ है। जब आप ए बी सी के अनुदिश काट कर खोलते हैं तो आप एक पतंग प्राप्त करते हैं। यहाँ पर लंबाई ए बी और बी सी अलग-अलग थीं। यदि आप ए बी बराबर है बी सी खींचते हैं तो प्राप्त की गई पतंग एक समचतुर्भुज कहलाता है।
ध्यान दीजिए कि समचतुर्भुज की सभी भुजाएँ बराबर लंबाई की होती हैं, परंतु पतंग की स्थिति में ऐसा नहीं है। समचतुर्भुज एक चतुर्भुज है जिसकी सभी भुजाएँ बराबर लंबाई की होती हैं, क्योंकि समचतुर्भुज की सम्मुख भुजाएँ बराबर लंबाई की होती हैं, इसलिए यह एक समांतर चतुर्भुज भी है। अतः एक समचतुर्भुज में एक समांतर चतुर्भुज और एक पतंग के सभी गुण विद्यमान हैं। उनकी सूची तैयार करने का प्रयास कीजिए, तब आप अपनी सूची पुस्तक में दी गई जाँच सूची के साथ मिलाकर पुष्टि कर सकते हैं। एक समचतुर्भुज का सबसे उपयोगी गुण उसके विकर्णों का है। यहाँ पर एक पतंग और एक समचतुर्भुज की आकृति बनी है। गुण एक समचतुर्भुज के विकर्ण परस्पर लंब समद्विभाजक होते हैं। इन्हें कीजिए। समचतुर्भुज की एक प्रतिलिपि लीजिए। पेपर को मोड़कर जाँच कीजिए कि क्या प्रतिच्छेदी बिंदु प्रत्येक विकर्ण का मध्य बिंदु है। आप एक सेट स्क्वायर के किनारे का उपयोग करके जांच सकते हैं कि वे एक दूसरे को समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। पृष्ठ संख्या अट्ठावन। तर्कपूर्ण चरणों का उपयोग कर यहाँ एक खाका दिया गया है जो इस गुण की पुष्टि करता है। ABCD एक सम चतुर्भुज है। आकृति तीन दशमलव तीन पाँच पर गौर कीजिए। आकृति तीन दशमलव तीन पाँच, यह एक समचतुर्भुज ABCD है। इसके विकर्ण O पर मिल रहे हैं। अतः यह एक समांतर चतुर्भुज भी है। चूँकि विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, अतः OA बराबर है OC और OB बराबर है OD। चूँकि AO बराबर है CO, क्यों? AD बराबर है CD, क्यों? OD बराबर है OD। हमें यह दर्शाना है कि M कोण AOD बराबर है M कोण COD बराबर है 90 डिग्री। SSS सर्वांग समता प्रतिबंध से यह देखा जा सकता है कि त्रिकोण AOD और त्रिकोण COD सर्वांग सम हैं। अतः M कोण AOD बराबर है M कोण COD, क्योंकि कोण AOD और कोण COD रैखिक युग्म बनाते हैं। M कोण AOD बराबर है M कोण COD बराबर है 90 डिग्री।
उदाहरण सात आर आई सी ई एक सम चतुर्भुज है। आकृति तीन दशमलव तीन छह पर गौर कीजिए। आकृति तीन दशमलव तीन छह, यहाँ पर एक चतुर्भुज आर आई सी ई बना है। आर ई बराबर है तेरह, ओ ई बराबर है एक्स, ओ आर बराबर है वाई, I R बराबर है जेड, आई ओ बराबर है पाँच, ओ सी बराबर है बारह। एक्स, वाई, जेड तथा जेड का मान ज्ञात कीजिए और अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। हल x बराबर है ओ ई बराबर है ओ आई, विकर्ण सम द्विभाजित करते हैं, बराबर है पाँच। Y बराबर है ओ आर बराबर है ओ सी, विकर्ण सम द्विभाजित करते हैं, बराबर है बारह। Z बराबर है सम चतुर्भुज की भुजा बराबर है तेरह। सम चतुर्भुज की सभी भुजाएँ बराबर माप की होती हैं। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.